नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Safal Study IQ में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम यहाँ डिस्कशन करने जा रहे हैं झारखंड से रिलेटेड जीएस यानी जनरल स्टडीज़ के बारे में। ये सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ पर टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन का सेट लाया हूँ। ये सारे के सारे क्वेश्चन या तो पिछले एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं या आने वाले कॉम्पिटिशन एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। वैसे प्रश्नों का जो कलेक्शन मैं यहाँ पर इस वीडियो में लाया हूँ। ये सारे के सारे ट्वेंटी एम सी क्यू क्वेश्चन हैं, यानी आपको चार ऑप्शन भी मिलेंगे। प्रत्येक क्वेश्चन पूछने के बाद आपको जो है तीन सेकंड का वक्त दिया जाएगा ताकि आप अपने आप को जांच सके कि उस प्रश्न का आप सही उत्तर जानते हैं या फिर नहीं। अब आपको यहाँ पूछा जा रहा है टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन, तो आप ट्वेंटी में से कितना सही करते हैं आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। आज का पहला प्रश्न है, झारखंड की एक प्रमुख पत्रिका घर बंधु का संपादन कब शुरू किया गया था? पहला ऑप्शन है सन 1880, दूसरा ऑप्शन है सन 1890, तीसरा ऑप्शन है उन्नीस सौ ईस्वी को और चौथा ऑप्शन में है उन्नीस सौ एक ईस्वी को। आपको दिया जाता है यहाँ तीन सेकंड का वक्त ताकि आप इस प्रश्न का सही उत्तर का अनुमान लगा सके। आपको तीन सेकंड के बाद बताया जाएगा इसका सही आंसर क्या है। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, अठारह सौ अस्सी ईस्वी में जो है झारखंड की प्रथम पत्रिका कह सकते हैं घर बंधु, इसका जो है संपादन शुरू हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पत्रिका होड़ संवाद किस भाषा की पत्रिका है? होड़ संवाद जो पत्रिका थी वो किस भाषा में प्रकाशित किया जाता था उसका? पहला ऑप्शन है हिंदी, दूसरा ऑप्शन है संथाली, तीसरा ऑप्शन है मुंडारी और चौथा ऑप्शन में खोरठा। तीन सेकंड के बाद इसका सही आंसर आपको बताते हैं। तो इस पत्रिका का प्रकाशन का जो भाषा था वो था ऑप्शन नंबर बी, संथाली भाषा में प्रकाशित किया जाता था होड़ संवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की प्रथम हिंदी दैनिक पत्रिका का क्या नाम था? पहला ऑप्शन है राष्ट्रीय भाषा, दूसरा में है घर बंधु, तीसरा ऑप्शन है अबुआ झारखंड और चौथा ऑप्शन है घरैया गोएठ। तो तीन सेकंड के बाद इसका सही आंसर आपको बताएंगे। तो झारखंड का प्रथम हिंदी दैनिक अगर पत्रिका आए तो उसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय भाषा, ऑप्शन नंबर ए सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध संथाली पत्रिका होड़ संवाद के शुरुआती संपादक कौन थे, यानी इसका प्रमुख संपादक कौन थे? पहला ऑप्शन में बागन सुमरई, दूसरा में शिबू सोरेन, तीसरा में जे बार्थोलेमन और चौथा ऑप्शन में डोमन साहू समीर। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा option number D, Doman Sahu Sameer जो है पत्रिका होड़ संवाद के संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की प्रथम हिंदी दैनिक पत्रिका राष्ट्रीय भाषा का संपादन सन 1950 में कहाँ से शुरू हुआ था? पहला ऑप्शन में देवघर, दूसरा में गुमला, तीसरा ऑप्शन है रांची और चौथा ऑप्शन में जमशेदपुर। तीन सेकंड के बाद बताया जाता है कि इसका सही आंसर क्या होगा।
तो इस प्रश्न का यहाँ सही उत्तर होता है ऑप्शन नंबर सी, रांची से शुरू हुआ था। ये जो थी झारखंड की प्रथम हिंदी दैनिक पत्रिका राष्ट्रीय भाषा का संपादन सन 1950 ईस्वी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आदिवासी पत्रिका का संपादक कौन थे? यानी पत्रिका का ही नाम था आदिवासी। पहला ऑप्शन में राधा कृष्ण, दूसरा ऑप्शन में जोगेंद्र नाथ तिवारी, तीसरा ऑप्शन में बटुके बटुक देव शर्मा और चौथा ऑप्शन में जोन्स केरकेट्टा। तीन सेकंड बाद बताया जाता है कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, राधा कृष्णन, जो थे आदिवासी पत्रिका के प्रमुख संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जगरसाड़ा किस भाषा की पत्रिका थी? जगरसाड़ा एक पत्रिका का नाम है। पहला ऑप्शन में संथाली, दूसरा में है मुंडारी, तीसरा में हिंदी और चौथा ऑप्शन में कुरमाली। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, मुंडारी भाषा की पत्रिका थी जगरसाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पत्रिका आर्यव्रत किसके द्वारा संपादित किया जाता था? पहला ऑप्शन में एनोड रोड, दूसरा ऑप्शन में राधाकृष्ण, तीसरा ऑप्शन में बालकृष्ण सहाय और चौथा ऑप्शन में ईश्वरी प्रसाद सिंह। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो यहाँ इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बालकृष्ण सहाय पत्रिका आर्यवर्त के प्रमुख संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है छोटानागपुर पत्रिका जिसमें झारखंड की समस्या एवं आदिवासी भाषाओं में आदिवासी लेखकों द्वारा लिखे गए आलेखों को प्रमुखता दी गई, जिसके संपादक रामराज शर्मा थे। इस पत्रिका का संपादन कब शुरू किया गया था? आपको जो है इस प्रश्न से बहुत सारी जानकारी भी मिल रही होगी, तो सारे के सारे पॉइंट को नोट भी करते जाइएगा। जरूरी नहीं कि प्रश्न जो है इसी तरीके से पूछा जाए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि ये जो पत्रिका थी छोटा नागपुर पत्रिका, इसका संपादन कब शुरू किया गया था, जिसके जो संपादक का नाम भी यहाँ दिया गया है, ये किस कारण से दिया गया था, इस तरह का जो है प्रश्न पूछा जाता है। जेएसएससी में पूरा विस्तार से आजकल प्रश्न को पूछता है, इस कारण ये सब जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी, 1924 ईस्वी में शुरू हुआ था छोटा नागपुर पत्रिका का संपादन। इसका जो संपादक थे ये भी याद रखिएगा, हो सकता है कि संपादक पूछ दे। फिर ये जो रीजन था इसको भी जो है ये पॉइंट को भी नोट आउट कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जामिनेशन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, छोटा नागपुर उन्नति समाज जिसकी स्थापना जो है 1915 ईस्वी को की गई थी, अप, की अपनी पत्रिका आदिवासी समाचार पत्र के संपादक कौन थे? पहला ऑप्शन में जय बार्थोलेमन, दूसरा ऑप्शन में राधा कृष्ण, तीसरा ऑप्शन में बंदीराम उरांव और चौथा ऑप्शन में अरुण सिन्हा। तीन सेकंड के बाद बताया जाता है कि इसका सही आंसर क्या होगा।
तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, बंदीराम उरांव। इस प्रश्न से भी आपको जो है बहुत सारी जानकारी मिल रही होगी। छोटानागपुर उन्नति समाज एक प्रकार का उस वक्त का एक संगठन था जिसकी जो स्थापना की गई थी वो सन 1915 ईस्वी को की गई थी। इसकी अपनी जो पत्रिका थी उसका क्या नाम था ऐसा भी पूछा जा सकता है, तो उसका आंसर होगा आदिवासी समाचार पत्र। इसका संपादक थे बंदीराम उरांव। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड क्षेत्र में हवाई अड्डा का निर्माण रांची में सन 1941 ईस्वी में किया गया था। उस हवाई अड्डे का क्या नाम था? पहला ऑप्शन है बिरसा मुंडा हवाई अड्डा, दूसरा में है जोहार हवाई अड्डा, तीसरा में है रांची हवाई अड्डा और चौथा में है ऑप्शन है ठाकुर विश्वनाथ सहदेव हवाई अड्डा। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा option number A, Birsa Munda हवाई अड्डा, जिसकी जो इस निर्माण जो है सन 1941 ईस्वी में किया गया था। ये भी जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में कुल डाकघरों की संख्या कितनी है? डाकघर यानी पोस्ट ऑफिस, कितने पोस्ट ऑफिस हैं? पहला ऑप्शन है एक हजार छह सौ बत्तीस, दूसरा ऑप्शन है तीन हजार चौरानबे, तीसरा ऑप्शन है छह हजार तीन सौ छप्पन और चौथा ऑप्शन है चार हजार पाँच सौ छप्पन। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। चलिए अनुमान लगाइए। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, तीन हजार चौरानबे कुल पोस्ट ऑफिस हैं झारखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में शरत चंद्र राय के द्वारा आदिवासी समुदाय के मानविकी अध्ययन पर आधारित पत्रिका जिसका प्रकाशन आज भी जारी है, इस पत्रिका का क्या नाम है? पहला ऑप्शन में आदिवासी पत्रिका, दूसरा ऑप्शन है मैन इन इंडिया पत्रिका, तीसरा ऑप्शन में सत्संग पत्रिका और चौथा ऑप्शन में घर बंधु पत्रिका। तो अनुमान लगाइए कि इसका सही उत्तर क्या हो सकता है। तीन सेकंड के बाद हालांकि इसका सही आंसर आपको बता देते हैं। तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा वो होगा option number B, man in India पत्रिका। तो ये सारे टर्म को भी याद रखिएगा कि वर्ष उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में इसके जो प्रमुख संपादक थे शरद चंद्र राय के द्वारा आदि आदिवासी समुदाय के मानविकी अध्ययन पर आधारित था यह पत्रिका। तो ये सारे टर्म याद कीजिएगा क्योंकि जेएसएससी या जेपीएससी हो अक्सर जो आजकल के प्रश्न को विस्तार से पूछता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड से पद्मश्री विजेता बलबीर दत्त इनमें से किस दैनिक समाचार पत्रिका के संपादक रह चुके थे? पर पहला ऑप्शन है प्रभात खबर, दूसरा में हिंदुस्तान, तीसरा में आदिवासी पत्रिका और चौथा में रांची एक्सप्रेस। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा रांची एक्सप्रेस, यानी ऑप्शन नंबर डी सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है झारखंड के पद्मश्री विजेता बलवीर दत्त इनमें से किस दैनिक समाचार पत्रिका के संपादक रह चुके थे? पहला ऑप्शन में प्रभात खबर, दूसरा में हिंदुस्तान, तीसरा ऑप्शन है आदिवासी पत्रिका और चौथा ऑप्शन में रांची एक्सप्रेस। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा।
तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा वो होगा option number D, Ranchi Express के जो है संपादक रह चुके हैं पद्मश्री विजेता बलवीर दत्त। ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमारे वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार सरकार द्वारा झारखंडी भाषाओं की रचनाओं पर केंद्रित पत्रिका जोहार, जिसके प्रधान संपादक दिलवर हंस थे, किस प्रकार की पत्रिका है? पहला ऑप्शन में दैनिक, दूसरा ऑप्शन में साप्ताहिक पत्रिका थी, तीसरा ऑप्शन में मासिक पत्रिका, चौथा ऑप्शन में त्रैमासिक पत्रिका। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जोहार जो पत्रिका थी जिसके संपादक जो थे दिलवर हंस थे, ये एक त्रैमासिक यानी तीन महीना में एक बार होने वाले, यानी तीन महीना में एक बार इसका प्रकाशन किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग यानी एन एच झारखंड तक ही सीमित है? पहला ऑप्शन में एन एच थर्टी थ्री, दूसरा ऑप्शन में एन एच ट्वेंटी थ्री, तीसरा ऑप्शन में एन एच वन जीरो टू यानी वन हंड्रेड टू और चौथा ऑप्शन में एन एच फोर्टी फाइव। तो सही आंसर का अनुमान लगाइए। तो इसका जो यहाँ सही आंसर होगा वो होगा option number A, N H thirty three, जिसका जो है झारखंड तक ही इसका क्षेत्र सीमित है, क्योंकि एन एच थर्टी थ्री हजारीबाग के बहरी से जमशेदपुर यानी पूर्वी सिंहभूम के बहरागोड़ा तक ही सीमित है। जो एन एच थर्टी थ्री, इसकी कुल लंबाई थ्री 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 यानी तीन सौ तैंतीस किलोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार बंगाल विभाजन के क्रम में छोटानागपुर को बिहार में शामिल करने के विरोध में रांची के युवा पत्रकारों के द्वारा वर्ष 1919 में किस पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया गया था? पहला ऑप्शन है आदिवासी पत्रिका, दूसरा ऑप्शन है बंगाल गजट, तीसरा ऑप्शन है बिहारी बुलेटिन और चौथा ऑप्शन है जागो झारखंड। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो यहाँ जो इसका सही आंसर होगा वो होगा option number C, Bihari bulletin पत्रिका। आपको इस प्रश्न से बहुत सारी जानकारी भी मिल रही होगी, तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी नोट करते जाइएगा। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अप्रैल 1961 में प्रकाशित नागपुरी पत्रिका के संपादक कौन थे? पहला ऑप्शन में जोगेंद्र नाथ तिवारी, दूसरा ऑप्शन में जयपाल सिंह, तीसरा ऑप्शन में कमलेश कुमार महतो और चौथा ऑप्शन है बाखला जोसेफ। तो इसका जो है सही आंसर होगा वो होगा option number A, Jogendra Nath Tiwari, अप्रैल 1961 ईस्वी में प्रकाशित पत्रिका नागपुरी के संपादक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, संथाली जनजातियों में बिटलाहा क्या है? बिटलाहा जो टर्म है, ये जो वर्ड है, ये क्या है संथाली जनजातियों में? पहला ऑप्शन में परंपरागत पोशाक, दूसरा में है परंपरागत वाद्य यंत्र, तीसरा ऑप्शन में एक सामाजिक दंड और जो चौथा ऑप्शन में विवाह का प्रकार। तीन सेकंड के बाद बताते हैं कि इसका सही आंसर क्या होगा।
तो इसका सही आंसर होगा बिटलाहा जो है एक प्रकार का सामाजिक दंड है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2002 में डॉक्टर बी पी केसरी द्वारा संपादित पत्रिका का क्या नाम था? पहला ऑप्शन में जोहार, दूसरा ऑप्शन में हुल जोहार, तीसरा ऑप्शन में कचनार और चौथा ऑप्शन में आदिवासी। सही आंसर का अनुमान लगाइए। तो इस प्रश्न का यहाँ सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, हुल जोहार पत्रिका 2002 में डॉक्टर बी पी केसरी के द्वारा संपादित किया गया था। तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, दूसरे व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर कीजिए, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और इस सामने वाले बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, उसमें जाके आप जुड़ सकते हैं ताकि हमारे जितने भी वीडियो अपलोड होते हैं सभी का आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन वहाँ पर मिल जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जोहार झारखंड, धन्यवाद।